Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ अरबी के जो डंठल होते हैं ना, उसकी सब्ज़ी की रेसिपी। और यकीन मानिए, अगर आपने इसे एक बार बना के खा लिया ना तो आप कभी भी इसको फेंकिएगा नहीं। मैं कोई भी चीज़ें झूठ नहीं बोलती, जो चीज़ें सही होती है, टेस्टी होती, तभी मैं वो वीडियो लेके आती हूँ आप सभी के लिए। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये इज़िली मार्केट में मिल जाता है और वो मैंने लेके आया था, कुछ दिन ये बाहर ही रह गया था तो उसकी वजह से थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है और उसके रेसे निकाल के इसको कट कर लीजिएगा। उसके बाद हम एक मसाला तैयार करेंगे तो उसमें हम लहसुन और काला वाला सरसों और जीरा और मिर्च और थोड़ा सा धनिया और दो चार काली मिर्च डाल के इसको पीस लेंगे। क्वांटिटी मैं नीचे लिख दूँगी और साथ में भी लिख दूँगी तो आप उसमें भी देख सकते हैं। थोड़ा सा ही तेल मैंने लिया है सरसों का, उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल के इसमें आलू डाल देंगे। आलू को हम अच्छे से लाल होने तक भून लेंगे और बहुत ज़्यादा तेल इस सब्ज़ी में नहीं लगता, लेकिन टेस्ट गज़ब की आती है। जो भी तेल बचा था ना उसको मैंने निकाल लिया है। उसके बाद मैं इसको उसी कढ़ाई में डाल के थोड़ा सा भून रही हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत तेल था इसमें। और ये इसको भूनने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो हल्का सा जब ये भून जाएगा ना, उसके बाद पानी डालकर इसको एक बॉयल आने दीजिएगा। इससे इसके अंदर जो हल्की फुल्की चीज़ें होती हैं ना जिससे लगता है मुंह में, वो सब निकल जाती है और टेस्ट और भी अच्छे हो जाते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, जो बचा हुआ तेल था वो, और उसी के साथ में हम Panch phoran डाल देंगे, जिस जिसके अंदर kalonji, souf, methi और ये सब चीज़ें होती हैं। और इसके अंदर हम एक मिर्ची डाल के और एक प्याज डाल के भून लिए हैं। मीडियम फ्लेम पे सारी चीज़ें मैं कर रही हूँ। और हमने जो मसाला बनाया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि सब्ज़ी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है, इसके लिए मसाला भी बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। और उसी को धो के मैंने इसमें डाल दिया और थोड़ी सी हल्दी डाल दिया, क्योंकि हल्दी हमने इसमें नहीं डाला था। इस मसाले को हम अच्छे से पकाएंगे। सरसों को पकने में कम से कम छः सात मिनट लग जाएगा, तब जाके इसका मसाला अच्छे से पक जाएगा। और आप देख रहे हैं, उसके बाद हम इसमें आलू डाल देंगे और साथ में इसके अंदर हमने जो बॉईल किया था ना, उसे भी डाल देंगे अरबी के डंठल को। तो अगर पत्ते लेके आते हैं, उसके डंठल बच जाते हैं ना, क्योंकि नीचे काफ़ी लंबे रहते हैं, तो उसकी सब्जी आप बना के खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दीजिए। और सरसों और इसका कॉम्बिनेशन मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे हस्बैंड भी खाए, उनको भी पता नहीं चला क्या चीज़ की थी ये। सभी लोग बड़े अच्छे से खाए। उसके बाद हम ढककर इसको थोड़ा पका लिए। पानी डालकर इसको अच्छे से पका लीजिएगा जब तक आलू और ये अच्छे से गल ना जाए। तो देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। तो आप इसे बनाइए और ज़रूर बताइए कैसी लगी।